नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सुभा उठकर दर्वाजा खोलते ही क्या करी ऐस घर के महलाएं ऐसा काम कि जीवन में कभी कोई परिसानी ही ना आए अर्थिक तंगी ना रहे जी हाँ दोस्तों कुछ ऐसे काम होते हैं सुभा सुखर उठने के बाद दर्वाजा खोलते ही मुख्य दर्वाजा आप कुछ ऐसे काम करें जिनको करने से आपको तरक्की पाने से कोई नहीं रोक सकता हलांकि आपको सुनकर थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन ये सच है घर में जो आपका मुख्य दर्वाजा होता है उसका काफी बहत्तो है जैसे हमारे बास्तू सास्त में भी कहते हैं बाकी पूरे घर का दर्वाजा जैसा भी हो लेकिन घर का मुख्य दर्वाजा तमाम दर्वाजा से सबसे बड़ा और दो पल्ले वाला होना चाहिए, यानि सिंगल पल्ला का दरवाजा नहीं होना चाहिए ये भी बहुत बड़ा बास्तु दोस्त लगता है और दूसरी बात हमेशा ही अपने मुख्य दरवाजे को साफ सुत्रा बनाये रखना चाहिए क्योंकि घर में जो मुख्य दर्वाजा होता है वहीं परसे तो मालक्ष में आएंगे न तो बास्तू सास के अनुसार घर का मुख्य दर्वाजा सही इस्तिती में सही दिसा में भी होना चाहिए जो आपके जीवन में सुख, सांती और सम्रिद्धी लाता है तो दोस्तों चाहिए आप कैसा भी घर बनाए हो कैसा भी दर्वाजा हो लेकिन इसी में एड़ेस्ट करना होता है क्योंकि घर तो लोग एकी वर बनाते हैं बार बार तो बनाते नहीं है अब चलिए हम ये बतलाएं कि महिलाएं घर की दर्वाजा खोलते ही क्या काम करें कि जीवन में परिशानियां कम और खुसियां ज़ादा आए घर की महिलाएं सुभा सोकर उठने के बाद अपने मुख्य दरवाजा के दोनों चौकट में थोरा थोरा जल जरू डालें और ये जल अगर गंगा जल हो तो अतियुत्तम है वरना आप पूजा वाले लोटा में कोई भी जल रख सकते हैं आप रात में ही इस जल को संभाल के रख लें ऐसे जगह में कि सोकर उठने के बाद आप दोनों से चौकट में डाल दें थोरा थोरा डालना है इससे घर की पवित्रता बनी रहती है और सुकसम्रीदी भी आती रहती है दोस्तों दूसरी बात सनी बार और रभी बार के दिन ये उपाया आपको करना है वैसे तो आप घर के बाहर मुख्य दरवाजे के बाहर आपका जहां द्वार होगा वहां तो जाडू लगवाते ही होंगे पानी से साप करवाते होंगे हर कोई कराता है लेकिन क्या आपको पता है सनी भार और अभी भार के दिन जाडू लगाने के पहले दो बाल्टी पानी डाल दे या दो मगी डाल दे फिर जाडू लगाए यानि जाडू पहले नहीं लगाना है पहले पानी डाले फिर जाडू लगाईए सनी बार और अभी बार के दिन ये उपाय जरूर करें आप चाहें तो नित्ते दिन भी कर सकते हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है हमारे सास्त्रों में ऐसा वर्णित है अगर कोई ब्यक्ति आपके उपर जादू टोना टोटका किया है तो वो वापस उसी के पास चला जाएगा और मा लक्षमी आपके घर रहेंगी दूसरी बात आप अपने घर के दरवाजे पर पीला लाल मरून इस कलर का पेंट करवा सकते हैं या पेंटिंग बेगर लगा सकते हैं लेकिन याद रखिएगा सो समझकी कीजिएगा किसी बास्तोवित से अच्छे से सला लेकर हम बात कर रहे हैं ये तो हमने बतलाया मुख्य दरवाजे पर सो के उठने के बाद दोनों चोखट में जल डालना है और सनी बार और रविवार को खास कर आपको मुख्य दरवाजे के बाहर जो होते हैं द्वार वहाँ पर जल डाल देना है जाडू लगाने के पहले आप घर में पोच्छा भी लगवाते ही होंगे तो घर में पोच्छा जो लगवाते हैं सिर्फ ब्रस्पती बार का दिन छोड़ कर तो आपका ब्रस्पती भी मजबूत होगा और घर में लक्ष्मी आसानी से आएंगी दोस्तों आप अपने मुख्य दरवाजे पर हम मुख्य दरवाजे पर ही आते हैं क्योंकि इसका बहुत महत्तु है सोमबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगवाईए आप रसी, सूता, किसी चीज के सहारे, आम के पत्तों का एक एक पत्ता अला कर ले डंठल में बांद बांद कर बंदनवार खुद भी तियार कर सकते हैं उसे बांद दे और हर सोमबार को इसे चेंज करें पहले वाला निकाल के बाहर डाल दें इनिवर लोग जानवर लोग खा लेगा कोई दिकत नहीं है ऐसा करने से आपके जो घर में आप लोग रहते हैं स्वास समस्या नहीं होगी और ब्रहस्पती बार के दिन अगर आप धन चाहते हैं तो ब्रहस्पती बार के दिन असोग के पत्तों का बंदन बार लगाएं ठीक उसी प्रकार असोग के पत्तों का बंदन बार लगाने से धन की कमी नहीं रहती है और सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगाने से स्वात समस्या कभी परिसान नहीं करती है आप चाहें तो सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगा लें गुरुबार के दिन असों के पत्तों का लगा दें और ऐसे ही चेंज करते रहें ये भी उतम रहेगा दूसरी बात गनेज जी की तस्वीर अपने मुख्य दर्वाजे पर जरूर लगाए लेकिन लगाएंगे कैसे बाहर की ओर से गनेज जी नहीं लगाईएगा क्योंकि गनेज जी के पीठ में दर्डरता का आवास होता है और दर्डरता अगर आपके घर के अंदर आ गई तो बहुत परिसानी होगी इसलिए जब भी लगाईए मुख्य दर्वाजे की अंदर की ओर से दर्वाजे के ठीक उपर गनेज जी की तस्वीर लगाईए जैसे कि उनका पीठ बाहर की ओर हो अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं मुख्य दर्वाजे पर टाइल्स लगा लेते हैं गनेज जी लक्षमी जी के उनकी पीठ अंदर की ओर चलिया ही बाहर से अपने लगा दिये ऐसा आप मत कीजे अगर है तो फिर आप तो तोड़ना नहीं है इसलिए अंदर की ओर से भी एक गनेज जी चिपका दे ये उत्तम रहेगा अपने घर में पूरे घर में जहां तहां देपताओं की तस्वीर ना टांगे एक पुजा स्थान वना है उत्तर पुर्व कोना में वहीं पर देपताओं का निवास रहने दे और अपने घर में बिना मतलब के पेंटिंग भी ना टांगे हिंसक जानबर के डूपता हुआ जहाज है ताज महल है नटराज है इस टाइब के पेंटिंग टांगे ना ही जरने का पेंटिंग लगाईएगा वरना पैसे आपके जरने की पानी के तरह ही बहने लगेगा ये तो हो गई अब हम आपको आगे की बात बताते हैं आप अपने मुख्य दरवाजे के दोनों साइट स्वस्तिक जरूर बनाईए ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है नौंगुल से छोटा ही रहे सुन्दर सा खुबसूरत सा बनाईए और बनाएंगे कैसे तेल सरसों का तेल में सिंदूर मिक्स करके भी बना सकते हैं और घी में भी सिंदूर मिक्स करके आप बना सकते हैं स्वस्तिक बनाईए और स्वस्तिक के दोनों साइट दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा ये लक्ष्मी को बांधिती है अगर आपने यूही सिर्फ खुला छोड़ दिया स्वस्तिक को तो फिर स्री आपके घर में नहीं रहेंगी इस बात का ध्यान रखिएगा मुख्य दरवाजे के चोखट के ठीक ऊपर बीचो बीच हल्दी और चावल चावल जो अक्षत होता है उसे पानी में भिगो दे आधे गंटे के लिए फिर उसका पेस्ट बना के उसमें हल्दी पौडर मिला दें और उसी पेस्ट से गाढ़ा सा घोल से मुख्य दवार के तो वहां पर तुलसी का पौधा या फिर बेली चमेली का पुस्ट आप जानते ही होंगे तो उसका पौधा आप लगाईए ऐसा करने से आपके घर में बीमारियां भी नहीं होंगी और खुसियां भी आएंगी भर भर कराएंगी एक बात का ध्यान रखिएगा और हमेशा ही में गेट को दम साफ सुथरा रखिएगा अगर आपके घर के बांडरी वाल के दर्वाजे के बाहर जगह है तो आख का पौधा जरूर लगाईए सत्रू कभी आपको परिशान नहीं करेगा तो हमने आपको बतलाया में गेट को आप कैसे अच्छा बनाए कि जीवन में सुक का ध्यान रखिएगा और नियमित रूप से सर्सों का तेल का दिया जलाते रही है अगर आपके घर में पीपल का पेड़ है प्रेम से उठा कर कहीं मंदीर या सार्वजनी का स्थान पे लगा दे घर में पीपल का पेड़ होना अच्छा नहीं होता वर्ना सनी दोस्त से कि खुषिया कहीं न कहीं धीरे-धीरे समाप्त होती चली जाएगी अपने घर में मनी प्लांट जरूर लगाईए और ये मनी प्लांट लगाईएगा दक्छिन दिसा में धन की बरकत होती है एक बात का ध्यान रखेगा मिट्टी में मत लगाईएगा जब भी लगाईए गं प्लांट अपने आप में दोस देने वाला होता है तो इन चीजों से बचिए छोटा पता का ही मनी प्लांट अच्छा होता है दोस्तो हमने आपको बतलाया था मुख्य दरवाजे के अंदर की ओर से गनेज जी की तस्वीर लगाने एक और बात करनी है आपसे ये जो तस्वी करने के लिए काफी होता है अपने डाइनिंग एरिया में भी आप एक मोर पंक का जरूर्ज अस्थान दीजिए ताकि किसी का बुरी नजर आपके घर पर ना पड़े और आपका जीवन खुसियों से भरा रहे तो तीन काम कौन से है जो सुबस्वा नहीं करना चाहिए पहला तो करोध गुसा ना करे किसी पर चीखें चिलाएना दूसरा सुबह उटकर एक खुबसूरत सी मुस्कुरहट के साथ समय सुरू कीजिए कि आज दिन हमारा बहुत अच्छा जाएगा हम आपसे विदा लेते हैं अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो से लाब होता है तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कोई अगर ओस विदा है तो आप कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद फिर मिलेंगे हर हर महादेव